हम बनाने वाले हैं दही बिंडी तो इसकी रेसिप्पीव स्यूट कर रही हूँ मैं तो यह दिखें यह मैंने वाश करके बिंडी दो के कट कर लिया है प्याज लिया एक बड़ा और ग्रीन चिली अध्रकलसन का पेस्ट को और कॉरेंडर और यह मसाले लिये मैंने और यह बुने वाला जीरा डाला जीरा रेड चिली डाला गरम मसाला दनिया और हल्दी तब टड़का देदेंगे तब डालेंगे और इसको मिक्स करके एक साइड रख लेंगे तो चलिये सबसे पहले हम गयास चालो करेंगे एक पेंट रखेंगे और उसके बाद इसमें मैंने ऑईल यह जहादा जादाय को और इसे बाद मैंने यह को फ्राइ कर लिए फ्राइ करने सेंब्लिंदि स्टीकि नहीं हो था चिप चिपी नहीं होती और टेस्टी भी लगती है तो मैंने यह फ्राइ कर रिया किया और हमको 6-7 मिनट इसको दिमी आज पे पकाना है अच्छे से फ्राइ कर लेना है यह देखिए पक गई थी मेरे गुंदी अच्छे से 80% को कर लेना है अपने को इसको तो यह मैंने फ्राइ कर लिया था देन उसके बाद जो आइल बच गया था इन चिली डाला और उसके बाद इसमें मैंने अनियन डाला तो मैं क्या कर रही थी गाईज एक हचे पकड़ के एक हचे शूट कर रही थी इसकी वाज़े से मुझे डिफिकल्ट हो रहा था क्योंकि मेरे पास कोई ट्राइपोड वावेरा नहीं है स्टेंड फिलाल लूंगी जिंजर गार्लिक पिस्ट डाल दिया अधरग्लसन का फिस्ट देन उसके बाद मैंने हल्दी पावडर डाला इसमें और रेड़ छिली थोड़ा सा डाला जिससे की हमारी सबजी का कलर अच्छा आए थोड़ा सा डाले क्योंकि हमने पहले दई मसाले में दई में रेड चिली रखे थे वो डाल दिया था दही और दही आपको कम आच पे करके डालना ने तो फट सकता है अगर आप पहली बार बना रहे हो या किसी को दही डालने में डिफिकल्ट होता है तो गैस बंद करके डाल दीजे और अच्छे से मिला यह जिसे दही फटे ना और उसके बाद मैंने नमक डालके और इसको फ्राइ किया और हमको मसाला तब तक फ्राइ करना जब तक हमारा मसाला साइड से ऐल ना छोड़ने लग जाए तो यह देखिए मैं एक बाद ढ़के रखी थी उसके बाद चेक की तो यहां पे मेरा मसाला पूरा अच्छे से पक गया था देखिए तो तेल छोड़ने लग जाता है उसके बाद मैंने फ्राइ किये वाली भिंडी इसमें डाल दी और अच्छे से मिला के और उसके बाद मैंने इसको ढखके रख दिया था और सीरियसली गाइस बहुत टेस्टी बन गई थी क्योंकि मैं रोज वह भिंडी खाका के परिशान होगी मेरे हजबन को सुबह बोली क्या बनाओ तो बोले भिंडी मत बनाना बड़ बाद में उनको भी बहुत टेस्टी लगी तो यह है हमारी भिंडी बन के तहीं अगर पसंद आये तो लाइक शेर कमेंट करें